हेलो हेलो मित्रों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। मैं आपको आज एडमिशन कार्ड राजस्थान विश्वविद्यालय की वेबसाइट से admit card किस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं आप, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। admit card प्राप्त करने के लिए आपको राजस्थान विश्वविद्यालय की site uni U N I V R A J dot O R G करना है टाइप। देखिए यू एन आई, ये पहले से लिखा हुआ इसलिए आ गया है कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी निकाले थे कुछ admission card. U N I V R A J dot O R G. आप अपने mobile से भी निकाल सकते हैं, आपके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप से भी निकाल सकते हैं। एंटर कर दीजिए, आपके राजस्थान विश्वविद्यालय की ये वाली साइट खुल जाएगी। इसमें देखिए fill exam form, fill semester exam form, ये सब है। कॉलेज का पैनल भी है आपके, जिस कॉलेज में रेगुलर स्टूडेंट हैं, ये सारे के सारे इसमें आते हैं आइकन्स। इधर कोने में है theory exam admit card. Theory exam admit card के ऊपर आप क्लिक करिए, फिर आपके पास ये इस प्रकार का एक खुल के आता है मेन्यू। इसमें सेलेक्ट UG PG प्रोफेशनल, इसमें सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट क्लास सेलेक्ट करनी है और select class for exam form select करना है। इस पर क्लिक करेंगे। ug का फॉर्म है, pg का है, education का है, प्रोफेशनल कोर्स है कोई, जैसे B B B A, B C A इत्यादि। सेमेस्टर वाइज है, डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्स है, वो देखना है। हम यहाँ education पे आते हैं, EDU। अब दूसरा पॉइंट है सेलेक्ट क्लास और फैकल्टी टाइप, इस पर क्लिक करना है। इसमें b.ed लिखा हुआ है, b.ed पे क्लिक कर लीजिए। फिर select class for exam form, B Ed second year लिखा है ना, तो b.ed सेकेंड ईयर पे सेलेक्ट किया हुआ है। सेकेंड ईयर का चाहिए तो फर्स्ट ईयर का होता तो फर्स्ट ईयर का, क्योंकि इस वर्ष क्या है, केवल अंतिम वर्ष के एग्जाम होने हैं और प्रथम वर्ष के एग्जाम नहीं होने, इसलिए इन्होंने दोनों ऑप्शन नहीं दिए, एक ही ऑप्शन दिया है। प्रोसीड करें। प्रोसीड करने के बाद में एक आपके पास फॉर्म निकल के आता है, ये by form number, form number डालें यहाँ पर तो आपको आपका admit card प्राप्त हो जाएगा। By roll number, roll number डालें तो आपको आपका admit card मिल जाएगा, और बाई जनरल डिटेल्स डालें तो भी आपको आपका admit card मिल जाएगा। फॉर्म नंबर डाल के प्रोसीड करेंगे, सीधे निकल जाएगा। फॉर्म नंबर आपको याद होगा या आपने रखा होगा सुरक्षित अपने पास, तो उसी से निकालें। मान लीजिए किसी ने नहीं रखा, रोल नंबर पता नहीं है, बाई जनरल डिटेल पे क्लिक करें। करने के बाद में आपको आपका नाम, पिताजी का नाम और माँ का नाम लिखना है और आपको admit card प्राप्त हो जाएगा। परंतु ध्यान दीजिए यहाँ पर कि आपको आपका नाम, आवेदक का नाम लिखते समय सावधानी बरतनी है। आपको आपकी स्पेलिंग वो ही लिखनी है जो आपने इस फॉर्म के अंदर लिखी थी। Double A K A S H, Akash Kumar Gupta.
ये आवेदक का नाम लिखा मैंने। अब father's name Mahesh Chand Gupta, M A H E S H Mahesh, C H A N D Chand, G U P T A Gupta. माताजी का नाम लिखना है हमें। माँ का नाम Tulsa Devi, T U L S A Tulsa, D E V I Tulsa Devi. अब हमें प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने पर घबराना नहीं है, आप इसको रिफ़्रेश कर लीजिए। इस वेबसाइट में कुछ कमियां हैं, एकदम से इसमें कुछ आ जाता है। चलिए, अब यहाँ लिखा है, ये आपके मान लीजिए नाम में कुछ मिस्टेक हुई है, इस नाम के कुछ ज़्यादा कैंडिडेट हुए तो ये नाम दे देगा यहाँ पे तीन चार पाँच। ठीक है, आपको ढूंढना पड़ेगा कि कौन सा आपका है। तो हम एक ही नाम आया है तो इसलिए कुछ ढूंढने की आवश्यकता है नहीं, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने पर आपके सामने ये admit card आ जाएगा। ठीक है, admit card में सेंटर का नाम लिखा है, आपके कॉलेज जिस कॉलेज में आप पढ़ते हैं वो नाम, और सब्जेक्ट किस किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना है आपको ये यहाँ आ जाएगा, और किस किस तारीख को वो एग्ज़ाम होना है वो। दो कॉपी में आएगा ये, एक होगी सेंटर कॉपी जो आपको सेंटर पे देनी है, दूसरी कॉपी होगी आपकी स्टूडेंट कॉपी। ठीक है, यहाँ पे आपको अपने खुद के सिग्नेचर करने हैं। अब इसको प्रिंट कैसे करेंगे? Click here to print admit card ऊपर लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो आपका जो प्रिंटर होगा यहाँ से सिलेक्ट कर सकते जिस प्रिंटर से प्रिंट करना है। और आपके पास अभी प्रिंटर नहीं है तो आप इसको सेव कर लीजिए अपने mobile में या लैपटॉप में, और फिर किसी प्रिंटर के पास जाके इसको प्रिंट कर लीजिए। तो आपने सेव करने के लिए सेव एज पीडीएफ करा और सेव का बटन दबा दिया। जहाँ भी आपको सेव करना है वहाँ पर आप चले जाइए, जैसे, और इसको सेव कर लीजिए। ठीक है, इस नाम की फाइल होगी पहले से तो वो बोलेगा। इस प्रकार से आप अपना admit card को प्रिंट कर सकते हैं। Thank you.